So hey hello everyone, I hope आप सब लोग अच्छे होंगे। आपका दिन ऐसे ही अच्छा जाए एंड हेल्दी फूड खाएं, आप हेल्दी रहें, ऐसे ही हेल्दी सब्ज़ी खाएं, आप ऐसे ही ऑर्गेनिक चीज़ें खाएं, ना कि केमिकल फ्री। तो गाइस आप देख सकते हैं मेरे हाथ में क्या चीज़ है, ये ये स्ट्रॉबेरी का प्लांट है गाइस, आपको देखकर पता तो चल रहा होगा। देखिए गाइस, हमने ये स्ट्रॉबेरी का प्लांट लिया है। देख सकते हैं आप, इसमें स्ट्रॉबेरी भी लगी हुई है, छोटी सी है बट बहुत क्यूट है। स्ट्रॉबेरी लगी हुई है, ये फ्लावर्स है गाइस उसके स्ट्रॉबेरी के, देख सकते हैं आप लोग। देखिए गाइस, अगर दूसरी नर्सरी में जाओगे आप तो इसका हाई प्राइस रहेगा, बहुत ज़्यादा कॉस्टली रहेगा इसका प्राइस। आप ऐसे ही लोकल नर्सरी से लोगे तो लो प्राइस का रहेगा आपको। तो आपको तो पहले लो लो प्राइस वाला ही नर्सरी चुनना चाहिए आपको, ना कि हाईली। बहुत जने क्या करते हैं, अच्छा बड़ा नर्सरी देखते हैं उसमें चले जाते हैं, ना कि रेट मालूम करते हैं ना कुछ करते हैं। देखिए गाइस, हमने ये वेल ड्रेन सॉइल बनाया है। जैसा कि आप जानते हैं हमेशा मैं वेल ड्रेन सॉइल ही बनाता हूँ, तो हमेशा की तरह ये भी वेल ड्रेन सॉइल है गाइस, देख सकते हैं आप लोग। देखिए गाइस, हमने वेल ड्रेन सॉइल बनाया है। कभी भी आप प्लांट लगाओ तो एक बात याद रखो, वेल ड्रेन सॉइल बनाइए। आप जब भी प्लांट लगाओगे तो आपकी सॉइल मिक्सचर वेल ड्रेन रहना चाहिए, ताकि आपके प्लांट को ग्रोथ के लिए आसानी हो, ताकि प्लांट ग्रोथ कर सके। एंड कभी भी आप रिपोर्ट करो प्लांट को तो आप सेमी शेड में रखो प्लांट को, अच्छे से वाटरिंग करो, अच्छे से वाटरिंग करके सेमी शेड में रखो, ना कि डायरेक्ट सनलाइट में नहीं रखना चाहिए। डायरेक्ट सनलाइट में रखने से शॉक में आ जाता है। देखिए गाइस, हमने ये बोन मिल लिया है मैंने। देखिए गाइस, इसमें बोन मिल डालना बहुत ज़रूरी है गाइस। जब तक आप बोन मिल नहीं डालोगे तब तक आपका प्लांट, वैसे देखा गया तो गाइस बोन मिल प्लांट्स के लिए बहुत बेस्ट fertilizer है, बहुत ज़्यादा अच्छा fertilizer है गाइस। तो आप बोन मिल यूज़ कर सकते हो। ये रहा मेरा सीक्रेट fertilizer गाइस, जो कि मैं आपको बाद में शेयर करूँगा इसका डिटेल्स। देखिए गाइस, ये मेरा सीक्रेट fertilizer है। देख सकते हैं हमने जितना क्वांटिटी में हमने मिट्टी लिया है, जितना क्वांटिटी में हमें सॉइल लिया है, उससे कम ही fertilizer डाला है हमने। अब हम इसको मिक्स कर देंगे गाइस।
देखिए ये मिक्सचर हमने मिक्स कर रहे हैं हम, इसको मिक्स कर देंगे हम ऐसे ही। अभी इसको मिक्स करने के बाद हम थोड़ा सा इसमें डीएपी डालेंगे हम। देख सकते हैं आप डीएपी, आपको तो पता ही होगा डीएपी। डीएपी ज़्यादा क्वांटिटी में भी नहीं लेना चाहिए, बहुत डेंजरस होता है। और गाइस आपके घर में छोटे बच्चे हो तो ऐसे फर्टिलाइज़र्स को आप दूर ही रखिए, बहुत डेंजरस होते हैं।
ताकि बच्चे नहीं जा सके। बहुत
जो ये प्लांट्स मेडिसिन्स होते हैं बहुत डेंजरस होते हैं गाइस, तो आप बच्चों को दूर ही रखिए। देखिए हमने इसमें मिला दिया है और देखिए गाइस हमने एक छोटा सा पॉट लिया है गाइस, ज़्यादा बड़ा नहीं है, छोटा सा लिया है। उसमें देख सकते हैं आप होल कितने हैं। देखिए देखिए गाइस हमने छोटे से पॉट में कितने सारे होल है देखिएगा, ताकि इसको पानी निकलने में जो वाटर रिलीज़ होगा गाइस तो उसको आसानी होगा, बहुत ज़्यादा आसानी होगा वाटर रिलीजिंग में गाइस, देख सकते हैं आप। तो अब हम इसमें रख देंगे, हम इसमें ऐसे ही इसको रख कर अब ये जो स्ट्रॉबेरी का प्लांट है इसको हम निकालेंगे। जो इसका कवर है गाइस हम इसको निकाल देंगे इसमें से। देखिए धीरे करना है गाइस, ज़्यादा ज़ोर नहीं डालना है कवर पे, क्योंकि रूट्स बहुत नाजुक होते हैं गाइस। सो गाइस हम इसको निकाल चुके हैं। हम इसमें हम जो ये मिट्टी होती है नर्सरी से जो आती है मिट्टी, वो निकाल देना चाहिए, नहीं तो आपका प्लांट ग्रो करने में बहुत मुश्किल होगा, बार बार नहीं ग्रो होगा। वैसे टाइम पे आपको करना क्या चाहिए, आप जब भी प्लांट नर्सरी से लाओ तो उसका कवर निकाले बाद उसका मिट्टी भी निकाल दो थोड़ा सा। बट एक बात ध्यान रखना है गाइस, जो मेन रूट रहता है उसको नहीं डिस्टर्ब करना है, उसको कुछ नहीं करना है गाइस, ताकि आपका प्लांट अच्छे से बढ़े। अगर आप मेन रूट को डिस्टर्ब करते हो गाइस तो आपके प्लांट्स बढ़ने में बहुत मुश्किल होगा। मेन रूट को नहीं डिस्टर्ब करना चाहिए, प्लांट डिस्टर्ब हो जाता है अगर आप रूट्स को डिस्टर्ब करते हो। कुछ नहीं करना चाहिए उसको। देख सकते हैं हमने इसमें सॉइल, जो हमने सॉइल मिक्सचर का लिया था हमने इसमें डाल दिया है सॉइल मिक्सचर ये पूरा। देखिए अब इसमें हम लगा देंगे इसको, ऐसा लगा देने का है गाइस। ऊपर ऊपर ही लगाया है मैंने, ज़्यादा अंदर अंदर तक नहीं लगाया है ताकि रूट्स डेवलप हो सके, दूसरे रूट्स। तो हमने इसको ऊपर ऊपर तक लगा दिया है। देखिए गाइस अभी हम इसको देखिए, इसको थोड़ा सा प्रेस करेंगे। जब भी आप साइड से सॉइल डालो, ऊपर तक नहीं भरने का, मैंने कुछ ज़्यादा ही अंदर चले जाएगा, वो डाउन में जाएगा, तो आपको दूसरा fertilizer डालने में आसानी होगा।
वाटर डालोगे तो ही भर गया है बट
जब आपको प्लांट को fertilizer देते हो तो आसानी होगा। और गाइस मेन बात गाइस, आप प्लांट को banana peel fertilizer, orange peel fertilizer ऐसे दे सकते हो गाइस, ताकि आपके प्लांट ग्रोथ में क्या है, आसानी हो। प्लांट की ग्रोथ जो होती है आसानी से होती है। बनाना पील fertilizer देने से बहुत ज़्यादा प्रोटीन्स होते हैं उसमें, बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिलता है प्लांट्स को ग्रोथ करने में। सो गाइस देखिए ऐसा लगा दिया है हमने, देख सकते हैं आप। And one more thing guys, जब भी आप प्लांट्स को रिपॉट करो, देखिए गाइस हमने ऐसा छोटे में रिपॉट किया है। सो गाइस रिपॉट करने के बाद आप कभी भी प्लांट को रिपॉट करो, देखिए हमने नज़दीक से बता रहा हूँ मैं आपको ये, देखिए देखिए गाइस देख सकते हैं आप, स्ट्रॉबेरी भी लगा हुआ है इसमें, देख सकते हैं। बहुत ज़्यादा छोटा प्लांट है, ज़्यादा बड़ा प्लांट नहीं है ये, स्ट्रॉबेरी का छोटा प्लांट है, देख सकते हैं आप, स्ट्रॉबेरी भी लगा हुआ है इसमें। देखिए गाइस, देखिए स्ट्रॉबेरी, देखिए गाइस। सो गाइस जब भी आप प्लांट को रिपॉट करो, चाहे वो बड़ा पॉट हो या छोटा पॉट हो, तो आप जब भी रिपॉट करोगे तो उसको सेमी शेड में रखना चाहिए, ना कि डायरेक्ट सनलाइट में नहीं रखना चाहिए गाइस। डायरेक्ट सनलाइट में रखने से शॉक में भी जा सकता है आपका plant. And one more thing guys, जब भी आप प्लांट को रिपॉट करते हो उसको भरपूर वाटरिंग करना चाहिए। बाद जने थोड़ा वाटर करते हैं, देते हैं, बस उसके बाद छोड़ देते हैं, बट वैसा नहीं करना है हमें, अच्छे से वाटरिंग करना है।
अच्छे से प्लांट्स रिपोर्ट जब
वाटरिंग करोगे फिर उसके बाद उसको सेमी शेड में रखना है गाइस, सेमी शेड में रखना है। उसके बाद आपको जब उसका रूट डेवलप होगा तो आपको डायरेक्ट सनलाइट में रखना है, ताकि आपका प्लांट्स अच्छे से ग्रोथ करे। ऐसे ही यूज़फुल इन्फॉर्मेशन के लिए गाइस हमारे पेज को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए गाइस, ऐसे ही यूज़फुल इन्फॉर्मेशन ताकि आपके लिए ला सके हम, ऐसे ही यूज़फुल इन्फॉर्मेशन गार्डनिंग से रिलेटेड ला सके आपके लिए। ओके गाइस, ऐसे ही यूज़फुल इन्फॉर्मेशन के लिए हमें सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए bye bye, tata, love you all.